प्यारे बच्चों, हम आज एक नई लेटर लिखने जा रहे हैं। देखिए सवाल देखिए, a book store manager receives a request for the list of new arrival in the book store. ठीक है, अब आप जो है सवाल जैसे पढ़े आपने समझ लेना है आप कौन हो, लेटर लिखने वाले हो या या ब्रांच यहाँ पे बुक स्टोर मैनेजर की जो बात हो रही है वो हो। कंफ्यूज नहीं होना है आपको, सीधे ही अभी तक आप लेटर कौन लिख रहा है इसे आप समझ लेंगे। सवाल पे एक बार का दो बार पढ़ लो। ठीक है, ये सवाल, ये Letterwriting जो है दसवीं बारहवीं या ग्रेजुएट लेवल में जो फर्स्ट ईयर में इंजीनियरिंग हो या मेडिकल साइंस हो, नर्सिंग प्रोग्राम या जिस जो भी ग्रेजुएट लेवल में जो इंग्लिश पढ़ते हैं फर्स्ट ईयर में या डिप्लोमा प्रोग्राम में, वो सब जो है इस, इस लेटर को इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है, चलिए ये Model लेटर है। अभी आप हम बॉडी पे चलते हैं सीधे, क्या लिखने वाले हैं। तो देखिए यहाँ पर book store manager receives a request for list of new arrival in the store in the store, the reply should as follows. तो आप बुक स्टोर मैनेजर हैं, आपको जो है किसी ने आपसे जो है लिस्ट मांगी है, हमें दे दीजिए सर या मैडम आप हमें दे दो लिस्ट बुकों की, हम फिर देख लेंगे, सब मैं पसा अपने पसंद कर लूँगा, ये वो पूछ रहे हैं। ठीक है, तो आप यानी कि बुक स्टोर मैनेजर हैं, आप वापस जब लिखेंगे तो आपको तुरंत ही आइडिया लगा लेना है। जब भी कोई भी शॉप से या कोई भी कंपनी से जब भी एक लेटर जाती है, वो अपने लेटर हेड पे ही लिखकर, लेटर फॉर्मेट में ही लिखकर, सॉरी हेड पे लिखकर, वो एक अलग उनका छपा होता है ऊपर कंपनी की डिटेल एड्रेस, वो उस पर लेटर लिखकर देते हैं। ठीक है, ये आइडिया लगा लेना है आपको। ठीक है, यहीं पे आप मार्क मोस्ट ऑफ लोग यहाँ पे मार्क लूज़ कर जाते हैं। अगला जो है आप क्या करते हैं, टू लिखकर जिन्होंने आप आपको लेटर भेजा है उनकी आप एड्रेस शेयर कर देते हो, शेयर कर देते हो, टू उनको एड्रेस करते हो। ठीक है, पाँच बटा तीन सौ एक मिस रिनी शर्मा, जल अपार्टमेंट, वसंत विहार, न्यू दिल्ली, जो आप डिटेल है वो पिन कोड जो देना दे सकते हैं। ठीक है, अब हमने सवाल जो ऊपर लिखा है, a book store manager receives a request for the list of new arrival in the book store, the reply should be as follows. तो वहीं से आप जो है सब्जेक्ट भी निकाल लेंगे। ठीक है, सब्जेक्ट लिखना बहुत ज़रूरी है। एड्रेस किनको आप टू यानी कि किनको भेज रहे हैं वो उनको भी डिटेल लिखना ज़रूरी है। इसमें मार्क मोस्टली जो है इन जगहों पे बच्चे जो है मार्क खो देते हैं। ठीक है, और उसके बाद जो है सीधे ही हम जो मतलब जो मैटर लिख रहे हैं उस पर जाते हैं। DearSir और madam, with reference to your letter number J dash one twenty one slash one, we are sending the list of the books which are arrived in our book store recently. अब जो रेफरेंस नंबर है ये रिनी शर्मा जी ने जो पहली नंबर लेटर भेजी हुई है, जो बुक स्टोर मैनेजर है उन्होंने अपने डायरी पे मेंशन किया है, इसमें कंफ्यूजन होने वाली बात नहीं है। ठीक है, और वो पूछ रहे हैं हम आपको जो है लिस्ट भेज रहे हैं, आपको अपने मन पसंदीदा जो हमारे बुक स्टोर में अभी भी आया है। आगे लिख रहे हैं kindly forward your selection of books and required copies as soon as possible. आप हमें जो है अपना पसंदीदा बुक भेजें और साथ साथ कॉपी भी भेज दें, कितनी कॉपी चाहिए। ठीक है, आप आप जो है देखिए, अगर आपको और थोड़ा अट्रैक्टिव बनाना है आपके लेटर को, क्योंकि आठ से दस मार्क का क्वेश्चन है ये, आपको पूरी तरह से वो मार्क स्कोर करना है, छोटा सा आप जो है लिस्ट भी बनाकर उसी में मेंशन कर सकते हैं। यहाँ पे जो है वो लेटर का मतलब एक बुकों का बहुत बड़ा एक लिस्ट बहुत बड़े पेपर पे ए फोर पेपर पे ऐड किया है, इस तरह से लेटर मैंने लिखा है। आप चाहें तो टीचर को, यानी कि जो फैकल्टी आपके हैं, जो लेक्चरर हैं, उनको आप जो है स्कोर करने के लिए अट्रैक्टिव ये भी बना सकते हैं। बुक के नाम लिख दिए, लिस्ट लिख दिए, कुछ कॉपीज़ के ऐसे भी लिख दिए, ठीक है। लेफ्ट आप जो है राइट हैंड साइड में योर्स फेथफुली लोकी रानी, यानी कि जो बुक स्टोर मैनेजर हैं उन्होंने अपना नाम लिखा, लेफ्ट हैंड साइड में उन्होंने डेट लिख दी। इतना ही करना है, आप जो है आराम से मार्क्स स्कोर कर सकते हैं। अच्छा, ये रही लेटर की बात। इसके बाद देखिए, अगर मेरी कंटेंट आपको ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ Subscribe करें, लाइक करें, comment करें, ताकि मैं और आपको अपडेट करता रहूँ और Model लेटर।